Hello friends, welcome back. तो आज हम डिस्कस करेंगे Framing of indian constitution के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो कि आपके एग्जाम पॉइंट से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। तो दोस्तों चैनल पे फर्स्ट टाइम आ रहे हैं, चैनल को फटाफट subscribe कर दो और साथ में बेल आइकन को जरूर प्रेस करें। तो स्टार्ट करते हैं दोस्तों आज की वीडियो को। आज का जो हमारा पहला क्वेश्चन रहेगा वो है Indian Constitution Assembly was established under. जो Indian constitution असेंबली है दोस्तों उसको किसके अंडर जो है एस्टैब्लिश किया गया था? तो इसका जो राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर सी रहेगा, that is cabinet mission plan 1946। तो कैबिनेट मिशन जो आया था 1946, उसके तहत जो है Indian constitution असेंबली को एस्टैब्लिश किया गया था। चलो अगर मैं दोस्तों थोड़ी सी Indian constitution असेंबली की अगर मैं बात करूं तो 1934 में एक पर्सन थे जिनका नाम था एम एन रॉय। उनके द्वारा एक आइडिया जो था वो दिया गया था। फर्स्ट टाइम आइडिया जो था कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली का वो दिया गया था 1934 में। अब होता क्या कि उसी के बाद 1935 में आईएनसी जो है, आईएनसी ऑफिशियली डिमांड करती है हमारी कॉन्स्टिट्यूशन असेंबली को ताकि वो constitution ऑफ इंडिया जो है उसको बना सके। और उसी के चलते 1938 में Jawaharlal Nehru on the behalf of INC ये, ये बोलते हैं कि जो आई अब हमारा जो constitution बनेगा फ्री इंडिया का जो बनेगा उसमें हम किसी भी जो आउटसाइडर होगा उसका कोई भी इंटरफेरेंस जो है वो नहीं होगा। तो इसी डिमांड को चलते हुए दोस्तों एक ऑफर आता है अगस्त ऑफर 1940 में, आपको याद रखना है। इस डिमांड को चलते हुए 1940 में एक ऑफर आता है ब्रिटिश गवर्नमेंट के द्वारा जिसमें सारी की सारी डिमांड्स जो है कॉन्स्टिट्यूशन असेंबली बनाने की वो जो मान ली जाती हैं। 1942 में एक मिशन आता है हमारे भारत में जिसका नाम होता है क्रिप्स मिशन, ठीक है। तो क्रिप्स मिशन के एक मेंबर होते हैं जिनका नाम होता है सर स्टैनफोर्ड क्रिप्स, जो कि मेंबर होते हैं कैबिनेट के। वो भारत में एक ड्राफ्ट लेके आते हैं ब्रिटिश गवर्नमेंट की तरफ से ताकि वो हमारा constitution, Indian constitution जो है उसको फ्रेम करने के लिए कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली जो है बना सकें। बट होता क्या कि इस जो ये प्लान जो होता है इसको मुस्लिम लीग के द्वारा जो है रिजेक्ट कर दिया जाता है, क्योंकि जो मुस्लिम, मुस्लिम लीग उस टाइम पे चाहती है दो ऑटोनोमस स्टेट्स, ठीक है। क्या चाहती है? दो ऑटोनोमस स्टेट चाहती है। वो इंडिया को दो ऑटोनोमस स्टेट्स में डिवाइड करना चाहती है, इसलिए जो है इस क्रिप्स मिशन को जो है मुस्लिम लीग जो है वो रिजेक्ट कर देती है। तो फाइनली फिर उसके बाद होता है 1946 में कैबिनेट मिशन प्लान जो है वो आता है और उसी के तहत जो है Indian constitution असेंबली जो है वो इस्टेब्लिश की जाती है। उम्मीद करता हूँ ये आपको समझ आ गया होगा। चलो अब बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर सेकंड रहेगा जो कि इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, what was the basis for constituting the constituent assembly of India. तो पूछा गया कि दोस्तों जो बेस था, बेस था हमारे कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली का, जो कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली का हमारा बेस था वो क्या था? तो वो था दोस्तों कैबिनेट मिशन प्लान 1946। तो कैबिनेट मिशन प्लान 1946 उसी के तहत जो है constitution असेंबली ऑफ इंडिया जो है वो कॉन्स्टिट्यूट हुई है। Constitution, constituent assembly of India की अगर मैं बात करूं तो दोस्तों ये भी आपको याद रखना है कि ये नवंबर 1946 को इसको कॉन्स्टिट्यूट जो है वो किया गया था, ठीक है। चलो अब बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। क्वेश्चन नंबर क्वेश्चन नंबर थर्ड रहेगा दोस्तों, जो कि एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। Member of constituent assembly who drafted the constitution of India were, जो मेंबर थे constitution, कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली के, जिनके द्वारा constitution ऑफ इंडिया को ड्राफ्ट किया गया था दोस्तों, वो कौन थे मेंबर, वो कैसे थे? तो that were elected, वो कैसे मेंबर थे? Elected by legislative assemblies of various provinces. तो ऑप्शन नंबर थ्री, थ्री इसका क्या होगा, सी ऑप्शन क्या होगा, इसका राइट आंसर होगा। चलो अब मैं थोड़ा सा आपको बताता हूँ कि कैसे constitution असेंबली जो थी कैसे काम करती थी। देखो कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली की अगर मैं बात करूं दोस्तों तो इसमें 389 जो थी वो टोटल स्ट्रेंथ थी। कितनी थी? 389, जिसमें से आपको मैं बताता हूं 296 जो सीट्स थी वो अलॉट की गई थी टू ब्रिटिश इंडिया, ठीक है, और 93 जो सीट्स थी that were allotted to princely states, ये आपको याद रखना है। 290 सीट्स में से अगर मैं बात करूं दोस्तों तो 292 मेंबर्स जो थे वो 11 गवर्नर प्रोविंसेस में से, ठीक है, इसमें से क्या थे दो सौ बानवे, टू नाइंटी टू मेंबर्स जो थे कहां से थे, 11 गवर्नर प्रोविंसेस मेथड से थे। और साथ में चार जो मेंबर बचते हैं, वो जो चार मेंबर थे वो चार कमिश्नर प्रोविंसेस से थे, हर एक प्रोविंस में से एक मेंबर, समझ आई। चलो अब देखो, अब होता क्या था कि हर एक जो सीट्स कैसे एलोकेट की जाती थी वो मैं आपको बताता हूँ। तो यहाँ पे जो सीट्स बांटी गई थी ना दोस्तों, वो बांटी गई थी पॉपुलेशन के बेसिस पे, ठीक है। जैसे कि मैं आपको बता दूं, एक सीट जो थी, एक सीट 10 लाख लोगों पे, ठीक है, एक सीट बांटी गई थी 10 लाख लोगों पे। चलो अब देखो, अब होता क्या कि जितनी भी जो ब्रिटिश प्रोविंस, ब्रिटिश प्रोविंस की पहले मैं बात करता हूं, तो ब्रिटिश प्रोविंसेस में जो सीट्स थी ना वो दोस्तों, वो तीन प्रिंसिपल कम्युनिटीज में बांटी गई थी। अब वो तीन प्रिंसिपल कम्युनिटीज कौन कौन सी है वो मैं आपको बता देता हूँ। जैसे हो गए मुस्लिम्स, ठीक है, सिख्स हो गए, और लास्ट वाला आते हैं जनरल। अब जनरल में कौन पर्सन होते हैं, जो कि मुस्लिम्स और सिख्स को छोड़ के जितने पर्सन आते हैं वो सारे किस में होंगे, जनरल में होंगे, ठीक है। अब हर एक कम्युनिटी में जो पर्सन्स होते थे उनको इलेक्ट किया जाता था। अब जो इलेक्ट किए जाते थे ना लोग, वो किए जाते थे बाय their community, community से एक मेंबर को इलेक्ट किया जाता है। याद रखना आपको कि जो यहाँ पे मेंबर्स इलेक्ट होते वो यहाँ पे मेंबर्स को इलेक्ट किया जाता था उनकी कम्युनिटी से, ठीक है, कम्युनिटी से। और दूसरी ओर अगर मैं प्रिंसली स्टेट की बात करूं तो प्रिंसली स्टेट के जो रिप्रेजेंटेटिव्स होते थे उनको दोस्तों नॉमिनेट किया जाता था, ठीक है। तो यहाँ पे आपको याद रखना है कि जो कम्युनिटी से पर्सन मेंबर्स जो आते थे, जो रिप्रेजेंटेटिव होते थे कम्युनिटीज के, उनको इलेक्ट किया जाता था उस कम्युनिटी के मेंबर्स से, ठीक है, उन कम्युनिटी के पर्सन से उनको इलेक्ट किया जाता था। बट जो प्रिंसली स्टेट्स के, प्रिंसली स्टेट से पॉपुलेशन रिप्रेजेंटेटिव होते थे उनको नॉमिनेट किया जाता था। इसलिए अगर पूछा जाए कि constitution असेंबली के बारे में, तो constitution असेंबली यहां से आपको क्लियरली पता लग जाता है कि constitution असेंबली पार्शली इलेक्टेड और पार्शली जो थी नॉमिनेटेड बॉडी है, ठीक है। तो आपको याद रखना है कि ये क्या है, partially elected and partially nominated, partially nominated, पार्टली नॉमिनेटेड बॉडी है, ठीक है। तो यहाँ पे क्वेश्चन में क्या पूछा गया था कि जिन पर्सनों ने constitution को ड्राफ्ट किया था, constitution ऑफ इंडिया को ड्राफ्ट किया था, वो पर्सन जो थे कॉन्स्टिट्यूशन असेंबली में कैसे थे? तो दोस्तों उनको इलेक्ट किया गया था लेजिस्लेटिव असेंबली से, वेरियस प्रोविंसेस से, ठीक है दोस्तों। चलो अब बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। क्वेश्चन नंबर फोर्थ रहेगा, how many women members were there in the Indian Constituent Assembly. तो इंडियन कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली में कितने वुमेन मेंबर्स थी? राइट आंसर रहेगा option number A, that is 15। कितने मेंबर्स थी? 15 मेंबर्स थी, याद रखना है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर फिफ्थ रहेगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, who was not a member of the constituent assembly. तो कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली के यहाँ पे पूछा गया कि मेंबर कौन नहीं थे। Right answer option number A रहेगा महात्मा गांधी। तो महात्मा गांधी जो थे वो कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली के मेंबर नहीं थे। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स रहेगा, एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, which member of the constituent assembly propose the resolution that the national flag of India be a horizontal tricolour of saffron, white and dark green in equal proportion with the wheel in navy blue at the centre. देखो पूछा गया कि किस पर्सन के द्वारा, जो कॉन्स्टिट्यूशन असेंबली के कौन से पर्सन थे जिनके द्वारा एक रेजोल्यूशन जो था उसको प्रपोज किया गया था कि जो हमारा नेशनल फ्लैग होगा इंडिया का वो हॉरिजॉन्टल होगा ट्राई कलर ऑफ किसमें, सैफरन, व्हाइट और डार्क ग्रीन इक्वल प्रोपोर्शन में, और साथ में एक व्हील जो होगा नेवी ब्लू कलर का वो कहाँ पे होगा, सेंटर में होगा। किसके द्वारा ये प्रपोज किया गया था? राइट आंसर रहेगा दोस्तों option number C, that is Rajendra Prasad. तो जो हमारे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद है उन्हीं के द्वारा इसको प्रपोज किया गया था, याद रखना आपको। दोस्तों अगर आपको यहाँ पे पूछा जाए कि हमारे नेशनल फ्लैग को कब अडॉप्ट किया गया है तो वो भी आपको याद रखना है, 22 ऑफ जुलाई 1947 को अडॉप्ट किया गया था, इंपॉर्टेंट है, ठीक है। उसी तरह से अगर मैं बात करूं नेशनल एंथम की, तो नेशनल एंथम कब अडॉप्ट किया गया था, that is on 24 of Jan 1950, important है, आपको याद रखना है। एक चीज और मैं यहाँ पे आपको क्लियर कर देता हूँ कि हमारा जो नेशनल सॉन्ग है उसको भी दोस्तों 24 ऑफ जैन 1950 को ही अडॉप्ट किया गया है नेशनल सॉन्ग। नेशनल सॉन्ग यहाँ पे लिख देता हूँ सेम डेट, ठीक है, याद रखना है आपको। चलो अब बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर सेवन रहेगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, Who among the following are the two civil servant who assisted the Constituent Assembly in framing the Constitution of India? तो दोस्तों पूछा गया कि दो सिविल सर्वेंट कौन थे जिनके द्वारा कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली को फ्रेम करने में हमारे भारत के कॉन्स्टिट्यूएंट ऑफ इंडिया को जो कॉन्स्टिट्यूशन असेंबली ने जो फ्रेम किया है उसमें असिस्ट किया था, मदद की थी। तो राइट आंसर रहेगा option number C, that is B N Rao and S N Mukherjee. नाम याद रखना है, ये दोनों पर्सन क्या थे, सिविल सर्वेंट थे, ठीक है। चलो अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। क्वेश्चन नंबर एट रहेगा, who presided over the inaugural meeting of the Constituent Assembly of India? तो इसका जो राइट आंसर रहेगा दोस्तों ऑप्शन नंबर बी रहेगा, that is doctor Sachchidanand Sinha. नाम याद आपको रखना है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं।
क्वेश्चन नंबर नाइन रहेगा, who was the first elected chairman of constituent assembly. पहले इलेक्टेड चेयरमैन पूछा गया कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली के, तो नाम रहेगा दोस्तों option number B that is Sachchidanand Sinha, नाम याद रखना है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलो। क्वेश्चन नंबर टेन रहेगा, the constitution of India was adopted by, तो constitution ऑफ इंडिया किसके द्वारा जो था अडॉप्ट किया गया था? राइट आंसर रहेगा दोस्तों इंडियन कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली, जो हमने अभी पहले क्वेश्चन में पढ़ा कि भारत का constitution जो था इंडियन कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली के द्वारा अडॉप्ट किया गया था, याद रखना है आपको। चलो बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। क्वेश्चन नंबर इलेवन रहेगा, the chairman of drafting committee of Indian constitution assembly was, तो चेयरमैन कौन थे ड्राफ्टिंग कमेटी के? तो राइट आंसर क्या रहेगा दोस्तों इसका, doctor B R Ambedkar, that is option number C. Option C इसका क्या होगा, राइट आंसर होगा। देखो अगर पूछा जाता कि कॉन्स्टिट्यूशन असेंबली कितने मेंबर थे, तो कितने थे दोस्तों, सात मेंबर थे, जिनमें से एक बी आर अंबेडकर थे, that he is the chairman. चलो मेंबर्स में आपको लिख देता हूं यहाँ पे। तो ये दोस्तों मैंने सारे के सारे सात के सात मेंबर लिख दिए। पहले मेंबर हमारे डॉक्टर बी आर अंबेडकर जो कि चेयरमैन थे कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली के, दूसरे एन गोपाला स्वामी अयंगर, तीसरे आपको नाम याद रखना है अल्दी कृष्णा स्वामी अयंगर, फोर्थ है doctor K M Munshi, fifth Syed Mohammad Saadulla और sixth N Madhav Rao. N Madhav Rao जो थे दोस्तों इन्होंने रिप्लेस किया था, आपको ये भी याद रखना है कि इन्होंने किनको रिप्लेस किया था, मैं लिख देता हूँ एक मिनट ना। इन्होंने रिप्लेस किया था दोस्तों बी एल मित्र को, ठीक है, बी एल मित्र को इन्होंने रिप्लेस किया था, जो कि जिन्होंने रिजाइन कर दिया था ड्यू टू हेल्थ इश्यूज, ठीक है। तो वो उनकी हेल्थ बहुत ज़्यादा इल थे, बीमार पड़ गए थे, जिसके कारण उनको रिप्लेस कर दिया गया था एन माधव राव के द्वारा। और लास्ट में जो मैंने लिखा है दोस्तों वो है टी टी कृष्णमाचारी, इन्होंने भी दोस्तों रिप्लेस कर दिया था डी पी खैतान को, नाम याद रखना आपको, डी पी खैतान को इन्होंने रिप्लेस किया था क्योंकि उनका जो था डी पी खैतान का देहांत हो गया था नाइनटीन फोर्टी एट में, इसलिए इनको रिप्लेस कर दिया गया था टी टी कृष्णमाचारी के द्वारा, ठीक है दोस्तों। चलो बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व रहेगा, तो ये हमने अभी एक्सप्लेन कर ही दिया कि how many member were there in drafting committee, कितने मेंबर थे, सात मेंबर, ठीक है दोस्तों। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टीन रहेगा, who among the following was not a member of drafting committee. तो ड्राफ्टिंग कमेटी के आपसे पूछा गया कि इनमें से कौन से जो थे वो मेंबर नहीं थे। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर होगा, दैट इज जवाहरलाल नेहरू। तो जवाहरलाल नेहरू जो थे दोस्तों वो ड्राफ्टिंग कमेटी के मेंबर जो थे वो नहीं थे। जवाहरलाल नेहरू की अगर मैं बात करूं दोस्तों, तो ये अगर मैं बात करूं कमेटीज की, तो कमेटीज दो तरह की थी हमारे पास उस टाइम पे, मेजर और माइनर, ठीक है, मैं लिख देता हूँ। तो जवाहरलाल नेहरू जो थे वो दो मेजर जो कमेटीज थी उनके मेंबर थे, उनका नाम मैं आपको लिख देता हूँ। एक थी union power committee, union power committee उसके चेयरमैन थे, और दूसरी जो थी वो थी स्टेट्स कमेटी, स्टेट्स कमेटी इसके ये चेयरमैन थे। अगर मैं माइनर में बात करूं तो माइनर में जो जवाहरलाल नेहरू थे ये थे जो स्पेशल कमेटी बनाई गई थी to examine the draft constitution, मैं लिख देता हूं special committee, committee to examine the draft constitution उसके ये क्या थे, चेयरमैन थे, ये आपको याद रखना है, ठीक है। तो मेजर और माइनर। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 14 रहेगा, who was the chairman of advisory committee on fundamental rights and minority. तो चेयरमैन कौन थे एडवाइजरी कमेटी के on fundamental rights and minorities? तो राइट आंसर इसका रहेगा दोस्तों option number B, that is Sardar Patel. तो सरदार पटेल जो थे दोस्तों वो advisory committee on fundamental rights minority और साथ में ट्राइबल और एक्सक्लूडेड एरियाज के क्या थे, चेयरमैन थे, याद रखना है। अब ये जो कमेटी थी ना दोस्तों, इसको पांच कमेटीज में आगे और बांटा गया है, फर्दर आगे पांच कमेटीज में डिवाइड किया गया था, जिनके मैं नाम आपको बता देता हूं। एक था फंडामेंटल राइट सब कमेटी जिसके चेयरमैन थे जेबी कृपलानी, ठीक है, जेबी कृपलानी, ठीक है। दूसरी जो कमेटी थी, दूसरी कमेटी थी दोस्तों माइनॉरिटी सब कमेटी, ठीक है। ये पहली क्या थी, फंडामेंटल राइट सब कमेटी, दूसरी थी माइनॉरिटी सब कमेटी और इसके जो चेयरमैन थे वो थे H C Mukherjee, H C Mukherjee. तीसरी कमेटी का नाम मैं आपको बताने जा रहा हूं, वो थी north east frontier tribal areas और साथ में असम जिसमें एक्सक्लूड कर दिया गया था, partially excluded area sub committee के, उसके जो चेयरमैन थे वो गोपीनाथ बरदोलोई थे। और साथ में लास्ट वाला था एक्सक्लूडेड और पार्शियली एक्सक्लूडेड एरिया जो थे उसके चेयरमैन ए बी ठाकुर थे। पांच कमेटीज थी टोटल, ठीक है। जे जैसे मैंने आपको बता दिया पहले, fundamental rights minority, north east frontier tribal committee, excluded और पार्शियल एक्सक्लूडेड ट्राइबल कमेटी और लास्ट वाली जो थी north west frontier tribal areas की सब कमेटी, ठीक है। तो ये पांच सब कमेटीज जो थी ये सारी किसके अंदर आती थी, advisory committee on fundamental rights और माइनॉरिटी के अंदर। और इसके जो चेयरमैन थे क्या नाम है उनका, सरदार पटेल, ये आपको याद रखना है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 15 रहेगा, who was the chairman of the union constitution committee. तो यूनियन constitution कमेटी के चेयरमैन कौन थे? Right answer option number C रहेगा, that is Jawaharlal Nehru. Union constitution committee होगी दोस्तों, यूनियन पावर कमेटी होगी या स्टेट्स कमेटी होगी, इन सबके चेयरमैन जो है कौन थे, जवाहरलाल नेहरू थे, ये आपको याद रखना है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 16 रहेगा दोस्तों, who was the chairman of the provisional constitution committee of the constituent assembly. तो राइट आंसर इसका ऑप्शन नंबर डी रहेगा, सरदार पटेल। तो सरदार पटेल जो थे वो किसके मेंबर थे, किसके चेयरमैन थे, that is the provisional constitution committee, ठीक है। इन कमेटीज के नाम आपको क्या रखने हैं, याद रखने हैं और इनके चेयरमैन याद रखने हैं। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 17 रहेगा, the first draft of the constitution was prepared by. तो फर्स्ट ड्राफ्ट जो था constitution का दोस्तों किसके द्वारा उसको प्रिपेयर किया गया था? Option number B, that is B N Rao, ठीक है। तो नाम याद रखना है, बी एन राव के द्वारा दोस्तों पहला भारत का पहला constitution जो था उसको प्रिपेयर किया गया था, उसके ड्राफ्ट को प्रिपेयर किया गया था। अब ये जो ड्राफ्ट था इसमें आपको याद रखना है 240 क्लॉसेस थे, 240 clauses and and 13 schedules, right.
और फर्दर इसको आगे जो था फॉरवर्ड कर दिया गया था ड्राफ्टिंग कमेटी को, ठीक है। तो बी एन राव आपको याद रखना है कि इन्हीं के द्वारा पहला ड्राफ्ट जो था हमारे भारतीय constitution का उसको प्रिपेयर किया गया था। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 18 रहेगा दोस्तों, who was appointed as assembly's constitutional adviser in 1946 during the framing of Indian constitution. तो indian constitution Framing के दौरान 1946 में किसको जो, जो है असेंबली constitution के एडवाइजर जो था वो बनाया गया था, अपॉइंट किया गया था। राइट आंसर रहेगा option number A, that is B N Rao. तो B N Rao he was appointed as the adviser to the constitution assembly in 1946, ये आपको याद रखना है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 19 रहेगा दोस्तों, how many sessions of Indian Constitution Assembly were conducted for the formation of Indian Constitution. तो indian constitution को बनाने के लिए दोस्तों पूछा गया कि indian constitution असेंबली के द्वारा कितने सेशंस जो थे वो कंडक्ट किए गए थे। राइट आंसर जो रहेगा ऑप्शन नंबर सी रहेगा 11 सेशंस। कितने? 11 सेशंस। क्वेश्चन नंबर 20 रहेगा, to produce the constitution the constitution assembly took. तो constitution को बनाने में जो constitution असेंबली को कितना समय जो था लगा था? राइट आंसर रहेगा दोस्तों 2 साल 11 महीने और 18 दिन। ऑप्शन नंबर ए इसका क्या होगा राइट आंसर। और अगर पूछा जाए टोटल कॉस्ट कितना लगा था, कितने एक्सपेंडिचर टोटल लगा था, दैट इज 64 लाख रुपीस, ठीक है। तो ये इतनी कॉस्ट जो थी वो लगी थी। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 21 रहेगा दोस्तों, how many parts are there in Indian constitution. हमारे indian constitution में कितने पार्ट हैं? तो राइट आंसर क्या रहेगा, ऑप्शन नंबर डी रहेगा, दैट इज 25 पार्ट्स। कितने हैं? 25 पार्ट्स। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 22 होगा दोस्तों, which part of the Indian constitution consist of articles on election. कौन सा पार्ट है हमारे constitution में, भारतीय constitution में, जिसमें आर्टिकल्स जो है इलेक्शन के रिलेटेड आपको मिलेंगे? राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर ए, आर्टिकल 15। जो आर्टिकल 15 है हमारे भारतीय constitution में, उसमें आर्टिकल जो है इलेक्शन के रिलेटेड जो है वो है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 23 रहेगा, which part of the Indian constitution contain the provisions on the union territories. तो यूटीज के ऊपर जो है दोस्तों कौन सा जो पार्ट है indian constitution का जो डील करता है? राइट आंसर रहेगा option number A, that is part 8। जो पार्ट 8 है हमारे indian constitution का दोस्तों, जिसमें हमारे आर्टिकल 239 से लेके 240 तक, 2 तक आते हैं, उसमें जितने भी प्रोविजंस हैं वो सारे यूनियन टेरिटरीज को लेके हैं, ये आपको याद रखना है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 24 है दोस्तों, which among the following state does not come under sixth schedule of the Indian constitution. तो सिक्स्थ शेड्यूल जो है indian constitution में, उसमें कौन सी स्टेट जो है वो नहीं आती है। अब सिक्स्थ शेड्यूल जो होता है बेसिकली ये प्रोविजन आता है related to the administration of tribal areas in the state of, कौन सी कौन सी स्टेट वहां पे मेंशन की गई है, वो की गई है दोस्तों असम, ठीक है। उसके बाद मेघालय, मेघालय हो गया, असम हो गया, त्रिपुरा हो गया और साथ में मिजोरम हो गया, ठीक है। तो ये चार स्टेट्स जो है हमारी मेंशन की गई है six schedule of Indian constitution में। और यहाँ पे पूछा गया कि कौन सी स्टेट नहीं आती है, तो राइट आंसर रहेगा option number D, that is Sikkim. तो सिक्किम जो है वो नहीं आती है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं।
क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फिफ्थ रहेगा, which one of the following schedule of the constitution of India has fixed the number of members of Rajya Sabha to be elected from each state. तो दोस्तों इसमें बोला गया कि कौन सा स्केड्यूल जो है constitution इंडिया का है जिसमें दोस्तों जो नंबर ऑफ मेंबर है राज्यसभा के उनको फिक्स कर दिया गया है जो कि इलेक्टेड होंगे इस स्टेट से। राइट आंसर रहेगा option number D, that is fourth schedule. जो फोर्थ स्केड्यूल है हमारे indian constitution में वो डील करता है दोस्तों allocation of seats in Rajya Sabha to the states and the UTs. ठीक है, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स रहेगा दोस्तों, कौन सा स्केड्यूल है indian constitution का जो कि डिस्ट्रीब्यूट करता है पावर्स को between the union and the state. तो दोस्तों याद रखना है कि जो हमारा सेवंथ स्केड्यूल है ऑफ indian constitution वो डील करता है हमारा distribution of power between the union and the state. Distribution of power between the union and the state जो है वो कौन सा स्केड्यूल डील करता है, that is the seventh schedule of Indian constitution. चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन रहेगा, name the country from which the constitution feature of procedures for the amendment was borrowed by India. देखो क्या लिखा गया है, प्रोसीजर्स फॉर अमेंडमेंट। ठीक है, प्रोसीजर फॉर अमेंडमेंट कहां से लिया गया है दोस्तों, कौन सी कंट्री से लिया गया है? तो राइट आंसर जो रहेगा वो साउथ अफ्रीका रहेगा, ऑप्शन नंबर सी रहेगा। तो साउथ अफ्रीका constitution से जो प्रोसीजर है अमेंडमेंट के हमारे constitution का, और साथ में election of member of Rajya Sabha, तो इनको जो है बारो किया गया है, ये आपको याद रखना है साउथ अफ्रीका से। ठीक है, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट रहेगा, in the Indian constitution petitions and bicameral systems are influenced from. जो पिटिशंस और बाइकैमरल सिस्टम है वो कहां से लिया गया है दोस्तों? राइट आंसर रहेगा आपका option number D, that is UK. तो यूके से पिटिशंस और बाइकैमरल सिस्टम जो है वो लिए गए हैं। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन रहेगा दोस्तों, the concept of single citizenship in the Indian constitution is inspired by which country. तो कौन सी कंट्री से जो है सिंगल सिटीजनशिप का जो कंसेप्ट है वो लिया गया? राइट आंसर रहेगा option number D, that is England. तो इंग्लैंड से लिया गया है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टी रहेगा, in which of the following country the system of judicially review was originated. तो जुडिशियली रिव्यू का जो सिस्टम है दोस्तों ये कौन सी कंट्री से ओरिजिनेट हुआ? Right answer option number C रहेगा, United States of America, USA. Independency of judiciary, judiciary review, impeachment of the president, removal of the supreme court and high court जजेस, ये सारे का सारा जो है सिस्टम ये कहाँ पे ओरिजिनेट हुआ? That is in USA, United States of America. चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टी वन रहेगा, from which of the following country Indian constitution borrowed the feature of the written constitution. तो indian constitution ने दोस्तों कौन सी कंट्री से जो है रिटन constitution जो है बारो किया है? Right answer option number C रहेगा, that is US. चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टी टू रहेगा और आज का लास्ट क्वेश्चन है दोस्तों, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी है। The federal system with strong centre has been borrowed by Indian constitution from. जो फेडरल सिस्टम है जिसका फ्रॉम विद स्ट्रॉन्ग सेंटर, उसको कहां से दोस्तों कौन सी कंट्री से बोरो किया गया है? राइट आंसर रहेगा option number B, that is Canada. Canadian constitution से जो है फेडरल विद स्ट्रॉन्ग सेंटर और vesting of residuary power in the centre, ये सब चीजों को अडॉप्ट किया गया है, बोरो किया गया है indian constitution में। ठीक है दोस्तों, उम्मीद करता हूं दोस्तों वीडियो आपको अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें अपने दोस्तों में।
फर्स्ट टाइम आ रहे हैं तो चैनल को subscribe जरूर करें। Thank you friends, thanks for watching and have a nice day.